जिला बिलासपूर के अंतरगत पढ़ने वाली प्रात्मिक स्वास्थिक केंद्र बहल में लगभग चार महीने से डॉक्टर की कुर्सी खाली पड़ी है जिससे मरेजों को पंजाब नाना देवी नालागड या निजेस पतालों में जाकर अपना इलाज करवाना पड़ रहा है फार्मसिस्ट के सहारे चल रहा ये स्वास्थिक केंद्र अपनी अंदेखी पर आसू बहाने पर मजबूर है सबसे ज़्यादा परिशानी स्कूली बच्चों और मेडिकल बनवाने वाले लोगों को हो रही है और उन्हें मेडिकल बनवाने के लिए दर-दर भटकना पड़ता है जिससे लोगों का समय और पैसा बरवाद हो रहा है बताते चले कि इस स्वासे केंद्र से बेहल और कोड़ा वाला पंचायतों के अलावा पंजाब के लोग भी स्वासे लाभु प्राप्त करते हैं लेकिन डॉक्टर का पड़ खाली होने से लोगों को भारी दिकतों का सामना करना पड़ा है कॉंडा वाला पंचायत के प्रधान प्रदीप कुमार बेहल ने पंचायत की प्रधान करम जीत कौर ने सरकार और विवाग से आगर किया है कि डॉक्टर का खाली पड़ा पज जल से जल्द भरा जाए जिससे आम जन्मानस को स्वास्ते सुविदाओं का लाब मिल सके दिकत्यार ही है बच्चों ने मेडिकल बढ़ना और कोई भी हमारे को जुरूर तो कोई मरी जो हो तो डाक्टर ने मिलता है हमारे आप से बेंती है कि आप यहां पर नाला ठोगर जी से और हमारे मुख्य मंत्री सुखुजी ते यह आशा करते हैं कि हमारे यहां डाक्टर की पोस्ट परी जाए दन्यावाद प्रांचे उर्फ गुडू ग्राम पंचाथ बहर से तो मैं यही कंजाइस करूगा मुख्य मंत्री से कि हमारे जो हस्ताड़ा पीसी है इसने बहुत दिन से डाउटर नहीं है और हमारे जो बच्चे मेडिकल बनाना है और सैटिविट बनाना है उनको बहुत भारी ठीकत है ह हम अपने पूर्व मंत्री को भी श्री रावलाल जी को भी हम यही कहेंगे कि यहां जल्दी से जल्दी डाउटर दिया जाए हिमाच्व प्रशुतली स्वारगार से सुभाश च्वंदेल की रिपोर्ट